गन गन गनात बोते। मेरे सिर्फ इतना कहने से ही आपकी आंखों में भी किसी की तस्वीर साफ आ चुकी होगी, उन्हीं की जो खारे पानी को भी मीठा बना देते थे, बीमार व्यक्ति को स्वस्थ कर देते थे, गरीब लोगों की झोली खुशियों से भर देते थे, दुखियों के सभी दुख हर लेते थे और जिन माता-पिता को संतान नहीं होती थी उन्हें संतान प्राप्ति का आशीर्वाद भी दे देते थे। हम बात कर रहे हैं शेगांव के संत श्री गजानन महाराज की, जिनको भगवान के स्वरूप में एक रूप माना जाता है। हालांकि आज गजानन महाराज लोगों के बीच में नहीं है, परंतु उनके भक्त आज भी उनके चमत्कार को महसूस करते हैं और मानते हैं कि उनके महाराज गजानन जी आज भी उन लोगों के बीच में ही मौजूद है। निकट ही गजानन महाराज का प्रकट दिवस है, तो महाराज के इस प्रकट दिवस पर आइए जानते हैं महाराज के जीवन परिचय को, जिस पर रोशनी डालने के लिए हमारे साथ मौजूद है श्री संत गजानन महाराज सेवा संघ nagpur के सचिव सनत कुमार जी। तो आइए सबसे पहले आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
जय गजानन।
सबसे पहले सनत जी, मैं जानना चाहती हूँ कि आप हमारे दर्शकों को अपना एक परिचय खुद ही दीजिए।
हमारा परिचय बाबा के दास है और संत गजानन महाराज सेवा समिति टिमकी तीन खंबा चौक nagpur के माध्यम से बाबा के भक्तों की सेवा करना, यही उद्देश्य लेकर हम कार्यरत हैं।
तो सबसे पहले हम आपसे यही जानना चाहेंगे कि महाराज का जो प्रकट दिवस जितने भी आपके, अ, जानने वाले हैं, आपको मानते हैं, बड़े ही उत्साह के साथ मनाते हैं, तो वास्तविकता में ये प्रकट दिवस क्यों मनाया जाता है और इसका पूरा इतिहास क्या है, तो आप बताइए।
संत गजानन महाराज माघ वद्य सप्तमी के दिन शेगांव में प्रकट हुए थे। बाल्यकाल की अवस्था थी और उस अवस्था में वहाँ पे एक देवीदास ब्राह्मण थे, उनके घर कुछ कार्यक्रम चल रहा था और वहाँ सामने झूठी पत्तलों का ढेर लगा था। उस वटवृक्ष के नीचे पत्तल में से चावल के शीत उठाकर खाते हुए लोगों के सामने पहली बार, अ, जो प्रकट हुए, लोगों को पहली बार ध्यान में है कि इतनी तपती दोपहर में ये निर्वस्त्र व्यक्ति अपने आत्मानंद में खोया हुआ है, तो ये जरूर कोई असाधारण व्यक्ति है। और यही उनका प्रकट दिन माना जाता है, क्योंकि उनका जन्म के बारे में किसी को जानकारी नहीं है और यहीं से गजानन महाराज जी की पहचान शेगांव में शुरू हुई।
सनत जी, जैसे देखा जाता है कि जो भी महाराज रहते हैं वो अपनी ही आ-, आ-, आस्था में लीन रहते हैं, तो इन लोगों पर कई लोगों की आस्था भी शुरुआत में होती है और कुछ लोगों की नहीं भी होती है। तो हमने भी देखा है कि महाराज को पहले कुछ लोग मानते थे, कुछ लोग नहीं, तो ये क्या, अ, पूरा रहा, कैसे आपको धीरे-धीरे लोग जानने लगे, इतना मानने लगे, ये कैसा सफर रहा महाराज का?
परीक्षा के बगैर सोना भी चमकता नहीं है।
जी बिल्कुल।
तो गजानन महाराज जी की भी बहुत परीक्षा वहाँ ली है। वहाँ के पाटिल बंधुओं ने गन्ने से, गन्ने की लकड़ियों से महाराज को पीटा है और खूब परीक्षा ली। जब वो कुश्ती का खेल चल रहा था तो वो देखते थे कि इतना दुबला पतला व्यक्ति है, तो अगर वाकई में कोई शक्ति है तो हमारे साथ कुश्ती खेलो, ये उनको आह्वान करते थे। अरे तुरे का उनका बोलना था। एक बार उन पाटिल बंधु में से एक की उनको महाराज जी ने स्वयं कहा कि अगर तुम में ताकत है तो मुझे उठा के दिखाओ। वो पूरी ताकत लगा के दो भाई तीन भाई बाबा को उठा नहीं सके, जगह से हिला नहीं सके। तब उनको एहसास हुआ कि नहीं, महाराज दुबले पतले दिखते हैं लेकिन ये महाशक्ति है। और इसके बाद भी उन्होंने गन्ने से पीट कर परीक्षा ली। महाराज जी ने एक दो नहीं, चार पांच गन्नों को अपने हाथों से निचोड़कर उसका इक्षुरस उनको पिलाकर शांत किया। तो इनको ध्यान में आया कि ये असाधारण है, ये अपने हाथों से जब इतनी शक्ति इनके हाथों में है फिर भी प्रकट नहीं करते, तो परीक्षा तो संतों की होती है और उसके बाद ही लोग उन पर विश्वास करते हैं। महाराज जी के चमत्कारों से, सहज लीला से चमत्कार होते थे और ये चमत्कारों से लोगों ने आ, लोगों की मनोकामनाएं पूरी होती थी। आपने जैसा कहा कि जो जो निस, निसंतान है उनको संतान होते थे, आज भी हो रहे हैं। आज भी महाराज जी के चमत्कार, क्योंकि ऐसे संत कभी देह जरूर छोड़ते हैं लेकिन वो परब्रह्म में लीन रह के सबको दर्शन देते हैं। ऐसे हमको काफी अनुभव और भक्तों को भी आए हैं, हमको भी आए हैं।
अ, सनत जी, जैसे आज भी महाराज के कई ऐसे चमत्कार हैं, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि कोई ऐसा चमत्कार जो इतिहास में आज भी लोग उसे भूल नहीं सके हैं, या फिर कोई ऐसी आ, आस्था जो लोगों से जुड़ी है जो आज भी जिसका जय जयकारा आज भी किया जाता है।
गजानन महाराज जी के यहाँ एक कोढ़ी था, पीताम्बर। वो पहले कोढ़ का इलाज नहीं था और हाथ पैर गलने लगे थे, तो घर वाले छोड़ देते थे अंधश्रद्धा के कारण, काफी अंधश्रद्धा थी। तो महाराज जी के दरबार में बैठ के दूर से वो महाराज जी को निहारा करता था और भजन गाया करता था। उसकी आवाज बड़ी मधुर थी। एक दिन वो महाराज जी जहाँ स्नान करते थे तो वहां की मिट्टी अपने शरीर पर लगा लेता था। तो एक दिन मौका देखकर वो बाबा के चर, बाबा से बाबा से दूर ही रखते थे वहां के भक्त लोग कि भाई उसको कोढ़ है, बाबा को तकलीफ ना हो जाए। एक दिन वो जबरदस्ती बाबा के पैरों पर आके गिर गया। बाबा जी ने उसको उठाया, दो चार हाथ से उसको झापड़ लगाई और उसके आंख पर थूक दिया। थूकने के बाद में उसने उसी थूक को मरहम बना के अपने शरीर पर मला और उसका कुष्ठ रोग अच्छा हो गया। तो ऐसे अनेक चमत्कार बाबा के तरफ से हुए। बाबा ने अपने इसी भक्त को, पीताम्बर को, जब अकोली गांव में भेजा तो वहां पर वो एक पेड़ के ऊपर में बाबा का वस्त्र लेकर बंदरों की तरह टहल रहा था। तो लोगों ने देखा कि ये व्यक्ति कौन है, ये पेड़ पे छोटी-छोटी शाखाओं पे घूम रहा है, ये गिर नहीं रहा। तो उन्होंने उसको पूछा, भाई कौन है? उसने बताया कि मैं ऐसा ऐसा हूँ, मुझे बाबा ने भेजा है। तो लोगों ने बोला कि तुम झूठ मूठ का नाम ले रहे हो, अगर तुमको सही में बाबा ने भेजा है तो ये जो सूखा हुआ जो आम का पेड़ है इसको हरा करके दिखाओ। अब उसमें आफत, उसने बाबा से प्रार्थना की, आंखें बंद की, सबने बाबा का नामस्मरण शुरू किया और चमत्कार है कि वो सूखा पेड़ हरा हो गया। तो ये बाबा का इतना सामर्थ्य है कि बाबा अपने भक्तों में भी सामर्थ्य भर देते हैं और इसलिए उनको समर्थ कहते हैं।
देखा गया है कि महाराज अपने भक्तों की पीड़ा हरने के लिए अनेक अनेक जगहों पर जाया करते थे। तो महाराष्ट्र में गजानन महाराज किन किन जगहों पर गए हैं, किन किन स्थलों के बारे में आप बताना चाहोगे?
महाराज जी का हर समय पंढरपुर में दर्शन होता था, पांडुरंग के दर्शन को हमेशा जाते थे। उसके अलावा अकोला, अमरावती में भी बाबा गए हैं, अकोला में भी गए हैं और nagpur में भी बाबा का लगभग एक सवा महीने nagpur में निवास हुआ है। उस समय nagpur में, nagpur के राजा थे राजा रघुजी महाराज द्वितीय, तो उन्होंने महाराज जी को आग्रह करके nagpur लाया था। और जो बूटी है, बूटी महाराज जी के उनके वाड़े पे उनकी रहने की व्यवस्था थी और रोज उस निमित्त से संतों का दर्शन चलता था। उस समय nagpur में अनेक स्थानों पर बाबा जाके बैठते थे। आज जो गणेश टेकड़ी हम लोग देखते हैं, जहाँ गण-, गणपति महाराज जी का जो प्रतिमा है, तब वहाँ केवल मिट्टी का टीला था, तो उस पर भी गजानन बाबा जाके बैठते थे। इसके अलावा रघुजी महाराज का जो महाराज बाग, जो छोटा ताजबाग आज कहते हैं, उस समय ताजुद्दीन सरकार भी nagpur में थे। हीरा सिंह महाराज, क्योंकि रघुजी महाराज को संतों का संगत प्रिय था और इसीलिए रघुजी महाराज संतों को बहुत चाहते थे, तो उनके आश्रम में महाराज बाग में, छोटा ताजबाग जो आज रघुजी नगर है, तो वहां पर भी महाराज जी का जाना हुआ। nagpur में निकालस मंदिर में महाराज जी का जाना हुआ है। इसी तरह से शेगांव वापसी के समय गजानन महाराज जी को पालकी में बैठाकर nagpur से राजा साहब राम जी के दर्शन कराने ले गए थे। तो ऐसे विदर्भ में अनेक जगहों पर महाराज जी का जाना हुआ है। रामटेक की हम बात करें तो रामटेक में आना केवल रघुजी महाराज जी के निवेदन पर नहीं है। रामटेक में एक शंकर बुआ रहते थे जो कभी हरिद्वार में रहते थे और मुक्ति के लिए अपना ध्यान धारणा हिमालय में रहना और ध्यान धारणा करना, तो उनको राम जी ने स्वप्न में आकर दर्शन दिया था कि तुम nagpur जिले के रामटेक में जाकर सेवा करो, मैं वहां राम रूप में मैं तुमको दर्शन देने आऊंगा।
और योगायोग की 1908 में जब गजानन महाराज nagpur आए तो मुधोजी रघुजी महाराज उनको रामटेक लेकर गए, तो पालकी से उतर के महाराज दौड़ पड़े राम जी की तरफ। उसी समय ये शंकर बुआ झाड़ू लगा रहे थे, तो शंकर बुआ जब देखते हैं तो उनको कोदंडधारी और जटाजूटधारी राम जी दौड़कर आते हुए दिखे। तो गजानन महाराज जी ने शंकर बुआ को गले लगा लिया और वहीं उन्होंने अपने देह का त्याग किया। और मैं समझता हूं कि रामटेक आना महाराज जी का केवल राम जी के दर्शन के लिए नहीं, तो रा-, शंकर बुआ को मुक्ति देने का भी साधन था। और इस तरह से ऐसे विदर्भ में, nagpur में भी हम काफी पुण्यवान है कि महाराज जी के, अ, निवास से अपनी nagpur की भूमि पवित्र हुई है।
सनत जी, जैसे आपने बताया कि, अ, जब गजानन महाराज को, अ, राजा जी ने यहाँ पर लेकर आया था तब ताजुद्दीन बाबा से उनकी भेंट हुई। तो आज जब हम तस्वीर देखते हैं तो ये तीन मित्रों की तस्वीर सामने आती है जिसमें गजानन महाराज, ताजुद्दीन बाबा और साईं बाबा शामिल है। तो ये क्या इतिहास रहा, इसके बारे में आप दर्शकों को क्या बताना चाहेंगे?
दासगणु महाराज जिन्होंने साईं बाबा का चरित्र लिखा है, दासगणु महाराज जिन्होंने गजानन महाराज जी का चरित्र लिखा है, उन्होंने वर्णन किया है ताजुद्दीन महाराज यह भक्ति की मूर्तिमंत उदाहरण थे और वो भक्ति में लीन थे, परमेश्वर की भक्ति में लीन थे। और इसीलिए उन्होंने कहा है कि ये जो मेरु मणि है, जो माला है, अध्यात्म की माला के ये सब मोती है और ये मोती से उसकी मेरुमणि के रूप में उन्होंने गजानन महाराज जी को अंकित किया है। गजानन महाराज जी का एक प्रकार से ये सब समकालीन संत थे। जैसे ताजुद्दीन बाबा की भेंट हुई, वैसे साईं बाबा भी जब गजानन महाराज जी ने ऋषि पंचमी के दिन, अ, आठ नौ दस, दो, उन्नीस सौ दस में, आठ तारीख नौवां महीना उन्नीस सौ दस में जब अपना देह छोड़ा, तो उस समय साईं बाबा जमीन पर बिलख बिलख कर रोए कि आज मेरा बड़ा भाई चला गया। और इसीलिए इससे स्पष्ट, संतों की भाषा तो स्पष्ट समझ में नहीं आता, इनका तो, अ, लीला आपस के इशारों से ही हो जाती है। और, और हम सब वाली, हम सबकी जो बुद्धि है इस क्षमता से परे है कि उनको समझ सके। लेकिन ये सब आपस में भाई के नाते से थे और इसीलिए अनेक संत कहते हैं कि, अ, गजानन महाराज, साईं बाबा ये सब अक्कलकोट स्वामी के पास में बाल्यावस्था में थे, ऐसे अनेक संत कहते हैं। तो इनकी ये सब एक माला के मनी है और इसीलिए इनमें और उनमें कोई भेद नहीं। जो संत है, जो भक्त है, उनके दृष्टि से ताजुद्दीन बाबा, गजानन महाराज और साईं बाबा ये एक ही रूप है, परमात्मा के एक ही अंश है।
जिस तरह मैंने शुरुआत में ही कहा कि गन गन गनात बोते, ये सुनते ही आपके मन में एक तस्वीर सामने आ जाएगी। तो महाराज अक्सर गन गन गनात बोते इसका जाप कसरत से किया करते थे, तो इसका अर्थ क्या है और इसका जाप करने का क्या रहस्य है?
बाबा जब आत्मानंद में मग्न हो जाते थे तो दोनों हाथी की चिटकियां बजा के गिन गिन गिनात बोते, सीते गिनात बोते, गिन रामे गिनात बोते, ऐसा भजन करते थे। तो गणगण गणात बोते, दासगणु महाराज ने कहा है कि गणगण गणात बोते, गण यानी आत्मा, दूसरा गण यानी परमात्मा। जो आत्मा उस परमात्मा के स्वरूप में है उसी का सतत चिंतन होना चाहिए, यह उसका दासगणु महाराज ने वर्णन किया है। और इसीलिए गणगण गणात बोते के रूप में बाबा भजन करते थे। आज भी बाबा की याद में भक्त गणगण गणात बोते, गणगण गणात बोते, गणगण गणात बोते जपते हैं और अपनी मन की इच्छा पूरी करते हैं। ऐसा ये मंत्र बन गया है।
सूरज जी, आज भी जब महाराज का प्रकट दिवस मनाया जाता है तो एक भव्य यात्रा निकाली जाती है, तो उस यात्रा का क्या सफ़र रहता है, किस तरह कहाँ कहाँ ये यात्रा जाती है, उस बारे में संबंधित आप क्या बताएंगे?
अपनी श्री संत गजानन महाराज सेवा समिति टिपकी तीन खंबा चौक nagpur, ये समिति के माध्यम से दास अनूप गुप्ता जी हमारे जो बड़े भैया है, उनके मार्गदर्शन में 2008 में nagpur में गजानन महाराज आगमन शताब्दी समारोह का कार्यक्रम हुआ। और गजानन महाराज को जो बातें प्रिय है, सेवा और शिस्त, अनुशासन जिसको कहते हैं, सेवा और अनुशासन और अंतिम इच्छा गजानन महाराज की, यानी उनके तरफ से जो कॉल मिलेगा उस पर हम काम करते हैं। और इसीलिए ये समिति व्यक्ति को ना मेंटेन करते हुए केवल बाबा को मेंटेन करते, बाबा के प्रति समर्पित है। और इसीलिए इस समिति के माध्यम से कई प्रकार के आयोजन होते हैं, जिसमें nagpur से शेगांव यात्रा हम श्रावण में आयोजित करते हैं, जो तेरह दिन की यात्रा होती है। उसमें केवल पुरुष मंडली जाती है, लंबी यात्रा होती है, एक दिन में पैंतीस तीस किलोमीटर चलना होता है। और उसके साथ में nagpur से रामटेक यात्रा निकाली जाती है। दो हज़ार उन्नीस सौ आठ में गजानन महाराज जी जब nagpur आए थे तो मैंने कहा कि रामटेक जाना हुआ था। इस गजानन महाराज हमारी जो सेवा समिति है, समिति के माध्यम से तीन, चार और पाँच जनवरी 2008 को सहज रूप से nagpur से रामटेक यात्रा का आयोजन किया गया। और उसके बाद हमको ज्ञात हुआ कि गजानन महाराज जी के आगमन का सौवा साल और वो बराबर उसी दिन हम लोग वहां पहुंचे। ये बाबा की इच्छा थी कि हमसे उसी दिन उसी तारीख को बाबा ने nagpur से रामटेक यात्रा करवा ली। 2008 से निरंतर यह यात्रा nagpur से रामटेक जाती है। चार सौ, पाँच सौ से अधिक महिला पुरुष भक्त लोग इसमें रहते हैं। और ये यात्रा केवल मनोरंजन की यात्रा नहीं है, अत्यंत अनुशासन से यात्रा होती है। कोई भी व्यक्ति उस यात्रा में खाली नहीं चलता।
कोई ना कोई काम लेकर या हाथ में कुछ ना कुछ उसके पताका होगी, टाळ होगा, मृदंग होगा, कहीं ना कहीं कोई व्यस्त बाबा के जाप करते हुए यात्रा चलती है। और इसका परिणाम है कि इस यात्रा से भी लोगों की अनेक मनोकामनाएं पूरी हुई है। कई लोगों के विवाह नहीं होते थे, उनके विवाह हुए हैं। जिनको संतान प्राप्त नहीं होती थी उनको भी बाबा ने अपनी कृपा से संतान दी है। आप आश्चर्य करेंगे, पैंसठ साल का एक बूढ़ा जिसकी शादी की इच्छा थी, उसकी भी उसके मन लायक इच्छा बाबा ने इस यात्रा से पूरी की है। तो ऐसी मनोकामना की यात्रा nagpur से रामटेक यात्रा अपने गजानन महाराज समिति के द्वारा तीन, चार, पाँच जनवरी को होती है। और इसके साथ nagpur में अपने समिति के माध्यम से भी प्रगट दिन का उत्सव टीम के तीन खंबा चौक में होता है।
तो आज भी महाराज के चाहने वाले, उनके श्रद्धालु इतनी दूर पैदल यात्रा में सिर्फ महाराज का जाप करते हुए चले जाते हैं। तो सदन जी, मैं आखिरी ये बात जानना चाहूँगी कि महाराज ने जिस दिन, अ, समाधि ली तो उनके भक्तों पर उस दिन क्या बीती होगी, उस वो समय कैसा रहा, महाराज ने कैसे, अ, समाधि ली, इस पर थोड़ी रोशनी डालिए।
आपने तो बहुत कष्टदायी प्रश्न पूछा। महाराज जी की समाधि को कोई भी सहन नहीं कर सकता। समाधि के समय का एक प्रसंग मैं बताता हूं जिस पर हमारे दादा ने एक भजन भी कहा है। बाबा समाधि में लीन थे, आंखें बंद थी और बाबा की भक्त थी बायजाबाई नाम की। वो बायजाबाई को मालूम पड़ा, बायजाबाई रोज कुछ ना कुछ बाबा को खाने के लिए लाती थी। और बायजाबाई जब खाने के लिए लेकर आई, उसके डब्बे में ककड़ी के टुकड़े थे, तो बाबा बायजाबाई ने बाबा के चरणों में बैठकर रोना शुरू हो गया कि बाबा ये क्या हो गया, आप छोड़ के गए, आज मेरा भोग नहीं लगाएंगे क्या? बाबा का मुंह धीरे से खुला और बायजाबाई ने वो ककड़ी का टुकड़ा बाबा के मुंह में डाला। आज अगर कहीं कोई सर्च करने का चांस आएगा तो आपको निश्चित रूप से बाबा के मुख में वो मिलेगा। और उसी को देखकर भैया ने हमारे एक सुंदर, जिसको काव्य रचना है, अगर आपकी परमिशन हो तो मैं कहूँ।
जी बिल्कुल।
डोळे उघडी कसा झोपला, सद्गुरु राया गजानना, तुझी बायजा तुला आळवे, धावून ये रे नारायणा, सद्गुरु राया गजानना, डोळे उघडी कसा झोपला।
बहुत सुंदर। तो इस अ, इस पंक्तियों से ही लगता है कि बायजा माँ का जो अ, महाराज के प्रति प्रेम था वो कितना ही उस अलग ही स्तर का था।
प्रेम था महाराज के प्रति।
तो आखिरी में आपसे सनत जी बहुत शुक्रिया, आपने गजानन महाराज के बारे में इतना सब कुछ बताया। यकीनन जो श्रद्धालु देख रहे होंगे उन्हें काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। मैं बस ये चाहती हूँ कि आखिरी जो संदेश जो आप जो श्रद्धालु देख रहे हैं उन्हें इस बाबा के प्रकट दिवस पर जो देना चाहेंगे वो आप पेश कीजिए।
भगवान को मानने वाले बहुत लोग हैं। हम अपने स्वार्थ सिद्धि के लिए बाबा की फोटो रख लेते हैं, मूर्ति में पूज लेते हैं, मंदिर चले जाते हैं। मैं कहना चाहूंगा कि बाबा से रिश्ता जोड़ना चाहिए। जब कहीं हम रिश्ता जोड़ते हैं ना, तो जैसा रिश्तेदार को अपने रिश्तेदार के लिए आना ही पड़ता है, तो वो रिश्ते जब तक हम अपने अंतरतम से कोई रिश्ता नहीं जोड़ सकते, चाहे माता के रूप में, पिता के रूप में, भाई के रूप में, गुरु के रूप में, रिश्ता जोड़िए। और रिश्ता जोड़ के जब बाबा की हम साधना करते हैं, उनको पुकार करते हैं, अंतरात्मा से उनके मनौती करते हैं, तो बाबा जरूर सहज रूप में पूरी करते हैं। मैं एक छोटी सी बात बताता हूँ। nagpur रामटेक पालकी यात्रा का समय है। बांगड़कर, गजाननराव बांगड़कर अपने सेवाधारी थे, उनकी बहन को आना था। वो खुशी के मारे रात में ढाई बजे अपने घर से निकलकर अग्रसेन चौक पर आ गई। टिमकी रात में ढाई बजे कौन आएगा? तो वहां पे मेरे रूप में एक मोटरसाइकिल वाला उस दीदी को लेकर टिमकी में छोड़कर गया। वो ऊपर आकर देखती है तो मैं तो अपना चंदन घिस रहा था, बाबा की इस पूजा की तैयारी थी। तो उसके सामने प्रश्न पड़ा कि दादा तो यहाँ है, मुझे कौन छोड़कर गए? आज भी जब वो बात निकलती तो उसके आंखों में आंसू आ जाते कि देखिए अगर कोई दूसरा होता तो वो वहां से उसके गाड़ी में बैठकर नहीं आती। और इसीलिए बाबा आज भी विद्यमान है, आज भी भक्तों के लिए दौड़ कर जाते हैं, उनसे संबंध जोड़िए। बस यही आप सबसे प्रार्थना है। जय गजानन।
बहुत बहुत धन्यवाद सनत जी। तो आज हमने इस कार्यक्रम में चंद पलों के लिए ही उन महाराज के उन पलों की अ, छोटी सी झलक देखी जिसमें हमने काफ़ी कुछ जाना, काफ़ी कुछ सीखने को मिला। और यकीनन जो श्रद्धालु देख रहे होंगे वो काफ़ी भक्तिमय हो चुके होंगे। तो आज के इस जयंती विशेष में बस यहीं तक। एक बार फिर से सनत जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद महाराज के बारे में इतनी सारी जानकारी देने के लिए। तो आज इस जयंती विशेष कार्यक्रम में बस इतना ही, और अन्य खबरें देखने के लिए देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।